जय हिंद, मैं ठाकुर अमित राठौर, आप देख रहे हैं सतर्क भारत। कल मैंने कुछ जिम्मेदार लोग और सामाजिक लोगों से अपील की थी, जो यहाँ पे जिम्मेदार लोग हैं कि आए, आगे आए मदद के लिए। उसमें कुछ सामाजिक व्यक्तित्व तो आगे आया और मदद के लिए आज कुछ प्राइमरी लेवल पे जो मदद होती है वो कुछ सामान, राशन का सामान, चारपाई, कुछ खाने का सामान, बर्तन की व्यवस्था, इनका रहने और खाने की व्यवस्था अभी फिलहाल की गई है। हमारे साथ इसमें सहयोग करने के लिए हरविंदर चुग जी आप किच्छा से आए और ये आप अनिल रावत जी आए, सभी लोग मिल के इन लोगों ने सामूहिक एक ये जो सामाजिक सामाजिक इन लोगों का व्यक्तित्व है, हमेशा आगे आते हैं। हमारे भाई हैं मन्नी खेड़ा जी, जो हमेशा लॉकडाउन से लेके हमेशा आगे रहते हैं, अभाव में जी रहे लोगों की मदद करते हैं। जब मैंने अपील की तो इन लोगों ने तुरंत ही मुझे फोन करके बोला कि कैसे हम मदद कर सकते हैं। सभी लोग आगे आए। आज की स्थिति ये है कि आज हम इनके पास कुछ थोड़ा सा जो भी मदद कर पाए हैं, सामान लेके आए हैं। आगे हमारे सहयोगी हैं रावत जी, वो आपके सामने चर्चा रखेंगे, इस पे बात करेंगे। और मैं सभी से पुनः एक बार निवेदन करना चाहूंगा कि जो लोग भी हैं, ईश्वर ने आपको इस लायक बनाया है कि आप किसी का मदद करिए, कर सकते हैं तो मदद करिए, गुनाहगार मत बनिए, मददगार बनिए। जी रावत जी, आगे की बात रावत जी करेंगे।
धन्यवाद अमित राठौर जी। एक बड़ा अच्छा एक शेर है कि जल गया घर मेरा, बाकी क्या रहा, और बच गया मैं तो जला क्या है। ठीक है, तो मैं उसी शेर पे आगे बात करता हूँ। सबसे पहले मैं एक चीज़ दिखाता हूँ, जब हम कल यहाँ आए थे, हमने यहाँ देखा था हालात, और मेरी सबसे बड़ी दिक्कतें मुझे जो लगती है अपनी लाइफ में इस तरीके से लगती है कि भगवान उन गरीब लोगों को जो ऐसी स्थिति में अपना जीवन यापन कर रहे हैं, उनके साथ इस तरीके के खिलवाड़ कर देता है। अष्टमी के दिन ये कांड हुआ था, सोमवार के दिन को जब कंजक पूजी जाती है, एक परिवार बेघर हो गया जलकर। मैं एक चीज़ देखता कल जब मैं आया था, आप लोगों ने मुझे कल की वीडियो में भी देखा था, एक चीज़ मुझे बहुत ज़्यादा पिंच कर गई थी कि सब कुछ जला सिवाय भगवान की उस मूर्ति के। लेकिन हाँ, देखिए यहाँ के लोगों का बताना है कि ये पूजा बहुत ज़्यादा करते हैं कि भगवान की उस मूर्ति के अलावा सब कुछ जल गया, और गणपति बापा जब बचे रह जाएं तो फिर सब कुछ बचा रह गया है। और इसी आस्था के चलते हम सब लोग यहाँ पर जुड़े, हमने इतनी जी जान से यहाँ पर लगे और बहुत सारे लोगों ने हमें सहयोग किया है। हमारे साथ हरविंदर भाई हैं, मन्नी भाई हैं, अमित राठौर जी हैं और एक छोटा सा लड़का है मेरे साथ। ये वो लड़का है इस मदद का जो मेन, जो इस मदद का मेन मुहिम का मेन सूत्रधार है। इस लड़के का नाम है लखन। लखन। लखन का मतलब होता है राम का भाई अवतार। और इस बच्चे की एक सिंगल कॉल पे हम लोग यहाँ आ गए थे। जब ये बच्चा हमारे पास आया तो इसके खुद के कपड़े देखकर मैं हैरान था कि बड़ी छोटी सी बस्ती से निकल के आया, लेकिन हिम्मत जुटाई है। और मैं कहता हूँ, हर बार हम ये कहते हैं कि अपने बच्चों को इस तरीके के संस्कार दीजिए कि वो लोगों की मदद कर पाए, क्योंकि आपकी छोटी सी एक बात किसी की भी मदद कर सकती है। कुछ हमने छोटा सा यहाँ पर, मैं कैमरामैन से कहूँगा थोड़ा पैन करके यहाँ पर दिखा दें, थोड़ी सी एक मदद है ये हमने। मैं आपको बता दूं इस परिवार को, अमित भाई आपको भी, हरविंदर भाई, जो आटे का ये कट्टा मिला, अभी हमने माता की जो चौकी करवाई थी नौ दिन का, वहां से कुछ बच गया था, तो मैंने कमेटी से रिक्वेस्ट करी थी कि सही जगहों में अगर खाना पहुँच सकता है तो इससे बड़ी कोई बात नहीं होती है। ये लंगर की सेवा से बचा हुआ राशन था जो आप लोगों तक पहुँचा था। कुछ हमारे भाई थे जिन लोगों ने यहाँ पर हमें दिया। तो मेरी अभी एक अपील है लोगों से, हम ये नहीं कहते हैं कि आप किसी की मदद के लिए धनराशि दीजिए। यहाँ स्थिति दिखाता हूँ मैं, कैमरामैन से कहूँगा थोड़ा आगे आ जाएँ, ठीक है, एक बार फिर से। और मैं यहाँ पर एक बार आपको दिखाता हूँ, ये वो छत है, ये वो छत है जहाँ यहाँ दिखा दें, ये वो जगह है जो जलकर राख हो चुकी है। यहाँ पर ये जला हुआ फ्रिज देख रहे हैं आप, ये अलमारी देख रहे हैं और ये वो कपड़े देख रहे हैं तमाम जमाने के लिए। तो आप खुद सोच सकते हैं कि जो इंसान ऐसी स्थिति में रह रहा हो वो किस तरीके से अपना जीवन यापन कर रहा हो, कितनी मुश्किल हालातों में रह रहा है। तो ऐसी स्थितियों में रहने वाले लोगों के पास कितनी जमा पूंजी होगी। डेली कमाना, डेली खाना, रोज कुआँ खोदना, रोज पानी पीना और उसके बावजूद इस तरीके के हालात हो जाना, तो ये बड़ी मुश्किल जिंदगी है। तो आप लोगों से एक बार फिर से विनम्र निवेदन है मेरा कि जो कुछ भी आप लोग अपने घरों से दान कर सकते हैं, ऐसे लोगों की मदद के लिए आगे आइए। अगर हर इंसान रुद्रपुर की आबादी में मात्र एक रुपया या दस रुपये देने की कोशिश करे तो मुझे नहीं लगता कि कोई भी इंसान इस तरीके का गरीब इंसान ऐसी स्थितियों से जूझ नहीं सकता है। हम सब मिलकर इसके लिए काम करेंगे। और मैं चाहता हूं अब आगे मेरे साथ जुड़े हुए हैं हरविंदर चुग जी, हरविंदर भाई आए और अपनी यहाँ पर बात रखें। हरविंदर भाई।
सबको मेरा नमस्कार। ये बच्चे ने कॉल की थी, ये बच्चे ने कॉल की तो हम सब यहाँ पहुँचे हैं। ते अमित राठौर जी के उसमें कॉल के उसके बाद ना जो मेरा जो ग्रुप है Harvinder Singh Chugh blood helpline group था, उसमें से कम से कम भी काफ़ी मेरे हिसाब से चार पाँच हज़ार के आसपास सेवा आई है। पाँच हज़ार सेवा आई है तो उसका उसके आज हमने बर्तन लिए हैं, बर्तन लिए हैं तो और ये अपने साथ मन्नी खेड़ा जी हैं, इन्होंने चारपाई ली हैं। मैंने अपने उसमें बर्तन लिए हैं, मन्नी जी ने चारपाई लिए हैं। और जो आज पूरा रिक्शा फुल हो गया था तो बाकी आगे कोशिश रहेगी, कल हो सकता है जो बिस्तरे हों कल हम बिस्तरे भी लेके आएंगे। और एक एक हमारा और भाई है, वो इसकी जो अलमारी है वो दे रहा है, उनका नाम क्या उनका?
हनी ग्रोवर।
ए, एक ना हमारे भाई हन्नी ग्रोवर जी हैं, वो ए, अलमीरा अपनी ओर से बना के दे रहे हैं गल्ला मंडी से। सभी के सभी के सहयोग से होता है, पर ये यहाँ पे दुख भी लग रहा है, ऐसा ऐसा घड़ी फिर कभी कि, किसी के साथ ना आए। ते ये बड़ी परेशानी का विषय है, बरसात में ये कैसे रह रहे हैं आपने खुद देखा है। बाकी और भी जितने लोग जितने लोग मेरे को देख रहे हैं, जितने लोग, सबसे मैं अरदास कर हाथ जोड़ कहना चाहता हूँ कि आप ना आप इनकी मदद करें। इनको सब कुछ जल गया है, इनको मैं देख रहा हूँ इनको टीन इस इस टाइम टीनों की जरूरत है, टीनें पड़ जाएं और पूरा सब कुछ सब कुछ सब कुछ जल गया है। जिसके बाद जो जो है वो यहाँ पे आई है, ये हम उसमें एड्रेस आपको बता देंगे, रामपुरा है। तो बाकी धन्यवाद। अमित राठौर जी आगे बताइए।
जी, हमारे साथ रावत जी भी हैं, हरविंदर चुग जी भी हैं, मनी जी भी हैं। आप लगातार कोविड के टाइम से ही लोगों का समझते हैं। अभी बच्ची की जो इलाज हुई उसमें भी बढ़ चढ़ के हिस्सा लिया और हमेशा कभी टाइम लाइन में आने की कोशिश नहीं की, हमेशा आगे आए। मैं इनसे भी कहूंगा कि लोगों से थोड़ा अपील करें ताकि इस तरह के परिवार आए दिन ऐसी घटनाएं घट जाती है और ये दर दर की ठोकरें खाने के लिए मजबूर हो जाते हैं। आज इनके पास कुछ भी नहीं है, आप देख सकते हैं सब कुछ जल चुका है और ये सड़क पे सोने को मजबूर थे। एक लड़का आया हमारा लखन, जो आगे आके इस तरह का वो, मैं उसके माँ को भी सैल्यूट करूंगा कि इस तरह का बच्चा है जो इस तरह का संस्कार है कि लोगों का दर्द देख के वो आवाज उठाता रहता है और वो हमसे काफी पहले से भी जुड़ा है। वो लगातार इस तरह की जो घटनाएं होती हैं उसमें वो आवाज उठाता है और खुद आगे आता है। मैं आपसे भी कहूंगा कि एक अपना अपील दें लोगों से कि ताकि इनकी ज़्यादा से ज़्यादा मदद हो जाए और इनको ये ना लगे कि नहीं हम वहाँ इस समाज में नहीं रह रहे हैं जहाँ हमें अकेला छोड़ गया। जी।
जी जी, बहुत बहुत धन्यवाद अमित जी। मैं बस यही लोगों से अपील करना चाहूँगा कि आप लोगों की वीडियो के माध्यम से हमें ये पता लग सका कि बहुत ही क्रिटिकल कंडीशन है। अभी मैंने लाइव भी आके यहाँ पे देखा है तो छत भी नहीं है इस टाइम, बरसात का मौसम भी चल रहा है, मानसून सत्र भी चल रहा है, तो बहुत ही नाजुक स्थिति है यहाँ पे। देखने में तो और हम भावुक हो गए, वीडियो में तो हमने देखा ही था। और हमारी सभी आपके दर्शकों से और जनता से अपील है कि बढ़ चढ़ के मदद का हिस्सा बने। धन्यवाद।
जी, आप पीड़ित भी हैं जिनके साथ ये घटना घटी है, मैं इनसे भी कहूंगा कि आप अभी थोड़ा सा जो भी सामाजिक संगठन है जिन लोगों ने दिया, मैं चाहूंगा कि उनको धन्यवाद भी आप दें और जो भी आपकी समस्याएं क्या क्या चीजें हैं वो आप एक बार बताएं ताकि लोग आपकी आके मदद कर सकें।
क्या चीज़ें बताऊँ?
ये अभी थोड़ा सा परेशान है, बहुत कल भी बीमार थी ये, कल इनकी इस कल भी इनकी स्थिति खराब थी। रावत जी हैं, रावत जी बताएंगे इनसे। जी।
बड़ा मुश्किल होता है किसी ऐसे परिवार से लाइव इंटरव्यू लेना है, सबसे बड़ी हिम्मत का काम है कि किसी ऐसे दुखियारे से उसकी स्थिति पूछना, जहां की स्थिति बताने का क्या है कि सब कुछ दिखाई दे रहा हो। देखिए, हमें लगता है कि शायद ये आगजनी से परेशान है, लेकिन एक्चुअल में क्या है कि मौसम इस समय ऐसा चल रहा है कि बरसात से भी है, क्योंकि बरसात में हमने रुद्रपुर शहर का आलम देखा है कि हमने बरसात में भी रुद्रपुर शहर को बर्बाद और तबाह होते हुए देखा है, लेकिन जो पहले ही आग से तबाह हो चुका हो उसे बरसात भी कितना मार सकती है। लेकिन अब हालात हैं नहीं, लड़कियां हैं इनकी जवान, एक छोटा बच्चा है और घर में कमाने वाले मेरे ख्याल में आप ही थे जो भी थे, जिस तरीके से भी घर चला। लेकिन सैल्यूट है इनके आसपास के लोगों को कि मानवता अभी भी कुछ लोगों में बची हुई है, कुछ लोगों की मर गई है तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन आज भी इंसान धर्म को निभाने वाले लोग हमारे बीच में उपस्थित हैं। आसपास के पड़ोस के लोग अपनी तरफ से जो भी इनकी मदद हो सकती है वो कर रहे हैं। कुछ प्रयास हम सब लोग भी कर रहे हैं, लेकिन मेरे जो लोग मुझे सुन रहे हैं लगातार, उनसे लगातार अपील है कि देखिए, मैं हर बार लिखता हूँ कि केक काटते हैं आप अपने बर्थडे में, सेलिब्रेट करते हैं, तमाम जमाने की चीजें करते हैं, या मंदिर मस्जिद गुरुद्वारों में तमाम जमाने का लंगर देते हैं, लेकिन असल भगवान की कथनी और करनी यह है कि आपको उस इंसान की मदद करनी है जो एक्चुअल में उस मदद का हकदार है, मोहताज है जो उस चीज के लिए। तो मेरी आपसे फिर से एक निवेदन है कि ऐसे लोगों की मदद के लिए आगे आइए और ज़्यादा से ज़्यादा इस चीज़ को लाइक और शेयर कीजिए। अगर आप शेयर करते हैं तो मैंने बार बार कहा है कि आपका एक शेयर इस वीडियो को बिल्कुल सही आदमी तक पहुंचा सकता है। हरविंदर भाई का शेयर, मन्नी भाई आज हमारे साथ खड़े हैं, इस लड़के का एक शेयर कि हम सब लोग यहाँ पर खड़े हैं और इनकी मदद हो पाई है। तो धन्यवाद, जुड़े रहिए सतर्क भारत से। मैं अनिल रावत आप सब लोगों का धन्यवाद अदा करता हूँ।